मूवी की स्टार्टिंग एक रेस से होती है जो कि बाइक रेसिंग दिखाई जाती है, जिसमें हम एक बंदे को देखते हैं जिसका नाम ली होता है और वो ली उस रेस को जीत जाता है और जो हारा था वो एक लड़की थी जिसका नाम सू होता है। सू को ली बहुत ज़्यादा पसंद थी, लेकिन सू ली पर ध्यान नहीं देती और वो बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है। तभी ली के पास में उसकी दोस्त कासा आती है और दोनों साथ में घर लौट रहे होते हैं। सडनली वहाँ पर एक मास्क पहने बंदा आता है और उसे ली की बाइक बहुत अच्छी लगती है और वो उसकी तारीफ़ भी करता है और वो ली को वो बाइक उसके लिए बनाने का बोलता है, पर ली उसे सीरियस नहीं लेता, वो उस पर ध्यान नहीं देता और वहाँ से चला जाता है। सीन शिफ्ट होता है जहाँ हम एक छोटे लड़के को देखते हैं जो कि न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है और वहाँ शहर में पानी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। Means day by day city का पानी कम हो रहा था, मीन्स सिटी में पानी की किल्लत होने लगी थी। वहीं ली बाइक रेसिंग उसका पैशन है और वो एज अ डिलीवरी बॉय भी जॉब करता है और वो स्मगलिंग का भी काम करता था। चोरी छिपे एक दिन ली को एक स्मगलर एक बॉक्स देकर पार्सल करने का बोलता है और वो दूसरी सिटी में जाना था। और अब जब ली वहाँ पहुँचता है तो देखता है कि वहाँ के लोग बहुत खुश हैं, वहाँ पर किसी को भी किसी भी तरह की कोई कमी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी होती। वहीं दूसरा उसका खुद का शहर जहाँ पानी की कमी के चलते लोगों की जान जा रही है। ली को ये सब देखना नहीं भाता। रास्ते में जब ली देखता है कि एक छोटी सी बच्ची को पीने के लिए पानी देने से मना कर दिया जाता है तो ली को गुस्सा आता है और वो पार्सल को देने के बाद में पानी के मेन सप्लाई लॉक को तोड़ देता है, जिससे पूरे शहर में पानी ही पानी हो जाता है, जिसे देख लोग बहुत खुश हो जाते हैं और ये लोगों को देख करके ली भी खुश हो जाता है। और अब वो वापस अपने घर जाता है तो उसे एक और पार्सल सप्लाई करना था, लेकिन जब वो उस पार्सल को देखता है तो उसमें एक बिल्ली का बच्चा था और अब ली उसे उसके ऑनर तक पहुंचाने की कोशिश करता है, लेकिन उसको उसका ऑनर नहीं मिलता क्योंकि उसको एड्रेस पे जो पार्सल दिया गया था वो दरअसल गलत था। और अब ली सोचता है कि वो उसका क्या करे, तो वो उसे अपने दोस्त कासा को एज अ गिफ्ट दे देता है। कासा बिल्ली को देख करके बहुत खुश हो जाती है और बिल्ली बहुत ही क्यूट सी थी। कासा जो कि एक बार सिंगर थी और वो हर रोज़ रात को बार में गाना गाने जाती थी। दूसरी तरफ मूवी में हम देखते हैं मूवी के विलेन को दिखाया जाता है जिसका नाम ट्रिकलाइन होता है और वो अपने साथ में अपने बेटे के साथ होता है जो कि पानी की सप्लाई को लेकर के बातें कर रहे थे। तभी वहाँ ली कासा के साथ आ जाता है और अब डिक्लाइन के बेटे की नज़र ली की बाइक पर जाती है और उसे ली की बाइक बहुत अच्छी लगती है, जिस पर वो ली से उसकी बाइक की कीमत पूछता है। मीन्स वो ली से उसकी बाइक सेल करने का बोलता है क्योंकि वो खरीदना चाहता है, पर वो बाइक ली की फेवरेट बाइक थी और वो उसे बेचना भी नहीं चाहता, तो वो वहाँ से चला जाता है और बदमाश को ये सब अच्छा भी नहीं लगता। ली और काशा घर पर अपनी फैमिली के साथ डिनर टेबल पर थे, जहाँ उसका फादर ली को हमेशा कमेंट्स करते रहते हैं और हमेशा उस पर गुस्सा भी करता है।
और अब भी वो वही कर रहा था। ली को गुस्सा आता है और बीच में ही वो खाना छोड़कर कासा को लेकर के वहाँ से चला जाता है। तभी ली देखता है कि डिक्लाइन का बेटा उसको फॉलो कर रहा है। ये देख कासा डर जाती है और अब उन दोनों के बीच में अमेजिंग फाइट होती है और उस दौरान हम देखते हैं कि डिक्लाइन के पास कुछ यूनिक पावर भी थी और उसी का यूज़ कर वो ली को बुरी तरह मारता है, जिसमें ली घायल हो जाता है और तभी कासा के पैरों पर उसकी बाइक गिर जाती है और ये देख ली को गुस्सा आता है। और आज पहली बार ली को भी अपनी यूनिक पावर फील होती है और वो उस डिक्लाइन के बेटे को बहुत मारता है, पर वो वहाँ से भाग जाता है क्योंकि वो भी काफ़ी घायल हो चुका था। और अब वो घर पर अपना ट्रीटमेंट करवाता है। तभी उसका असिस्टेंट उसके फादर डिक्लाइन को कॉल कर सब बता देता है और वो कहता है कि ली ही Nezha है जो अब लौट आया है, जिसे आपके बेटे की जान को खतरा है। वहीं दूसरी तरफ जब ली को होश आता है तो वो खुद को हॉस्पिटल में देखता है और जो कि वो पूरी तरह से घायल भी था और वहाँ पर जो डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट कर रही थी वो सू थी और अब वो उसे कासा का पूछता है और उससे मिलता है तो देखता है कि उस लड़ाई में कासा का एक पैर पूरी तरह से ख़राब हो चुका था। ये देख ली को बहुत गुस्सा आता है, पर उसे उस बदमाश पर भी बहुत गुस्सा आ रहा था। तभी वहाँ पर डिक्लाइन ली से मिलने हॉस्पिटल पहुँचता है और अपने बेटे की तरफ से वो ली से सॉरी बोलता है। साथ ही वो उसकी बाइक भी लेकर के आया था और वो उसे पैसों से भरा बैग भी ऑफर करता है, पर ली को बहुत गुस्सा था। वो गुस्से में वहाँ से बाइक लेकर के चला जाता है। ली का इतना गुस्सा देख डिक्लाइन अपने असिस्टेंट को कहता है, इससे पहले कि वो और ज़्यादा ताकतवर बने, अपनी शक्तियाँ हासिल करे, वो उसे ख़त्म करने का ऑर्डर दे देता है। वहीं ली के पीछे उसका भाई आता है और वो उसे समझाता है कि डिक्लाइन से किसी भी तरह का कोई भी झगड़ा मत करना, कोई पंगा मत लेना। तभी वहाँ कुछ बदमाश ली पर अटैक कर उसे ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, जो कि डिक्लाइन के ही भेजे गए बदमाश थे। और अब वो लोग ली को बुरी तरह से मारते हैं और लगभग वो ली को मारने ही वाले थे कि ली अपनी पावर से खुद को बचाता है, लेकिन तभी वहाँ पर वही मास्क मैन आ जाता है और ली की जान बचा लेता है। लेकिन ली देखता है कि उसका भाई बुरी तरह से घायल हो चुका है और अब वो उसे उठा करके दौड़ता हुआ हॉस्पिटल पहुंचता है। वही बदमाश डिक्लाइन का बेटा ली को जान से मारने को अपने फादर से कहता है, जिस पर उसका फादर अपनी स्टोरी बताता है कि वो खुद गहरे समुद्र का ड्रैगन किंग है और उस समय जो कि तीन हज़ार साल पुराने जो जख्म उस समय उसे मिले थे वो अभी तक ठीक नहीं हुए और कहता है कि Nezha बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है, उसे हराना नामुमकिन है। वहीं ली मास्कमैन से मिलने पहुंचता है क्योंकि वो उसे Nezha के बारे में जानना चाहता है और बात, बातों बातों में ली को पता चलता है कि डिक्लाइन का बेटा थर्ड ड्रैगन प्रिंस है जिसे Nezha ने ही मारा था।
वहीं डिक्लाइन के बेटे को भी ये बात पता चल जाती है कि Nezha ने उसे कैसे मारा और साथ में ये भी पता चलता है कि उसके फादर डिक्लाइन ने अपनी पूरी पावर का यूज़ कर स्टील ड्रैगन स्पाइन देकर के वापस से उसे जिंदा किया, लेकिन उसके बाद में उसकी मेमोरी लॉस्ट हो गई थी। और अब डिक्लाइन अपने बेटे से कहता है कि किस तरह उसने अपने और ड्रैगन साथियों के साथ मिलकर के Nezha को मारने के लिए हमने उसे फोर्स किया खुद से, लेकिन उस दौरान Nezha की सोल का एक पार्ट हमारे जंगल से निकल करके बच गया, जिसके थ्रू वो बार बार इंसान बन करके जन्म लेता है और हर बार उसका नया रूप होता है। और हम तब से ही इस सिटी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और जैसे ही कभी भी हमको किसी पर भी कैसा भी कोई भी डाउट होता है Nezha को लेकर के, तो हम उसे ख़त्म कर देते हैं, हम उसे जान से मार देते हैं। और अब ट्रिकलैंड का बेटा ली से बदला लेना चाहता है, जिसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार है। तब ट्रिकलैंड अपने असिस्टेंट को बोलता है कि उनके पास में अभी भी ड्रैगन पर्ल नहीं, जिसकी वजह से वो Nezha का कुछ भी नहीं कर सकते, वो उसे नहीं मार सकते जब तक उसे वो पर्ल नहीं मिल जाता। पर जब तक वो किसी और को ये काम करने का बोलते हैं और उसके लिए वो अपनी मास्क मैन से मिलने उसके पास पहुंचते हैं और Nezha को मारने का काम करने का उसे बोलते हैं, जिसके बदले वो उसे ढेर सारा पैसा ऑफर करता है। वहीं ली जब अपनी बाइक को देखता है तो उसे कुछ विजुअलाइज होने लगता है, तभी उसकी बाइक में आग लग जाती है और वहाँ आसपास के लोग उस आग को बुझाते हैं। और अब ली मास्क मैन के पास वापस उससे मिलने जाता है और उसे अपनी पावर को कंट्रोल कैसे करना है इसकी ट्रेनिंग लेने के लिए वो उसके पास आया है, जिसके बदले वो उसे अपनी बाइक देने का भी ऑफर देता है। और अब मास्क मैन रेडी हो जाता है और उसे ट्रेनिंग देना वो स्टार्ट कर देता है। और हम देखते हैं कि ली जल्दी ही अपनी पावर्स को कंट्रोल करना सीख जाता है और अब वो मास्क मैन के साथ में एक फाइनल फाइट करता है। उस दौरान मास्क मैन का मास्क निकल जाता है और हमको पता चलता है कि उस मास्क के पीछे एक मंकी था और मास्क उतर जाने पर उसे ली पर बहुत गुस्सा आता है और अब ली को भी उस पर गुस्सा आता है और ली अपनी सारी पावर्स को फील करता है, उन्हें जगाता है। तो मास्क मैन ली को कहता है अगर तुमको Nezha की सारी पावर्स चाहिए जिसके लिए तुम्हें एस्ट्रा की ज़रूरत होगी, जो कि रेड स्काई रिबन है और वो सभी Nezha के मैजिकल वेपन है और वो सभी एस्ट्रा भी उसी बदमाश टिकलैंग के पास है। और नेक्स्ट डे टिकलैंग का बेटा अपने असिस्टेंट को साथ लेकर के ली को ख़त्म करने उसके पास पहुंचता है और हम देखते हैं कि उसका असिस्टेंट एक मॉन्स्टर फ्रॉग बनकर के ली पर अटैक करता है और अब ली और मॉन्स्टर के बीच में ज़बरदस्त फाइट स्टार्ट होती है और इस फाइट में मॉन्स्टर फ्रॉग बुरी तरह घायल हो जाता है। वहीं ली का ही एक दोस्त जो ली के पावर्स को देख जेलस फील करता है और टिकलैंग के बेटे के पास पहुंचता है और उसके साथ में मिलकर ली को ख़त्म करने का बोलता है कि हम साथ मिलकर के उसको ईजीली ख़त्म कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ ली जो कि कासा के घर पर उदास दिखाया जाता है, तभी सू वहाँ पर उसके पास आकर उसे बात करती है और वो उसे कहती है कि मुझे पता था कि तुम आम इंसान नहीं हो, तुम औरों से बिल्कुल अलग हो। वहीं कासा अपने बेड से उठकर जो कि बहुत ज़्यादा उदास थी एक जगह जाकर के बैठ कर के रोने लगती है। तभी उसकी नज़र एक बंदे पर जाती है जो कि ली के सूट को ख़राब करने में लगा था। वहीं पर ली का एक दोस्त बेड पर लेटा था जो कि पूरी तरह से घायल था और उसको बैंडेजेस लगे हुए थे। वो उसे ऐसा करने से मना करता है, उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो बंदा उल्टा उसे ही जान से मार डालता है। और अब कासा जो कि ये सब देख रही थी, वो बंदा कासा को और कासा उसे देख लेती है। कासा अपनी जान बचाने की कोशिश करती है और वो बंदा उसे मारने उसके पीछे जाता है, पर तभी वहाँ पर ब्लास्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं और वो हमला ट्रिकलैंड के लोगों द्वारा ही किया गया था। और अब ली भी वहाँ पहुंचकर उन सबसे फाइट करता है। लगभग बराबरी की ही फाइट हो रही थी, इवन ली उन पर भारी पड़ने लगता है, पर सडनली ली का सूट लूज होने लगता है, पर फिर ली फाइट कंटिन्यू करता है। और उस फाइट के दौरान हम देखते हैं कि ली के फादर की डेथ हो जाती है, जिससे ली बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है। वहीं डिक्लाइन के पास में मास्क मैन पहुंचता है और वो देखता है कि उसने पूरे शहर का पानी अपने कंट्रोल में कर रखा है और यही वजह है कि पूरा शहर पानी की प्रॉब्लम से जूझ रहा है। पर ट्रिकलैंड मास्क मैन को समझाता है कि उसे निंजा की हेल्प करना बंद करना होगा, उसे अब और कोई भी ट्रेनिंग नहीं दी जानी चाहिए। और कहता है अगर वो उसकी बात नहीं मानेगा तो वो सारे पानी को खींच लेगा और अपनी पावर को बढ़ाकर एक नई दुनिया बनाएगा, क्योंकि वो पानी में रहने वाला ड्रैगन किंग है और पानी से उसकी पावर्स कई गुना बढ़ जाती हैं, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। और अब वो उसे कब्जे में कर लेता है, उसे बांध देता है। पर तभी वहाँ पर ली आ जाता है। ली को देख करके ट्रिकलैंड पानी को हाइड कर खुद भी गायब हो जाता है और अब वहाँ पर ली और ट्रिकलैंड के बेटे के बीच में फाइट होती है और वो ड्रैगन बन करके ली से फाइट करता है, पर वो उस फाइट में मारा जाता है। तभी मौके का फ़ायदा उठा करके एक लड़की ली पर हमला करने वाली होती है, पर मास्क मैन बीच में आ जाता है और उसे रोक देता है। और अब वो लड़की ली को बताती है कि पास्ट में उसने ना जाने कितने मासूम और बेगुनाह लोगों की जान ली, इवन उसने उसी के एक दोस्त को भी बहुत बुरी तरह से मार डाला था। उस लड़की की बातें सुन ली पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाता है और उस लड़की को वहाँ से चले जाने का बोल देता है। लड़की के जाने के बाद में मास्क मैन भी उसे अपनी हकीकत बताता है कि वो भी एक मंकी है और वो अपने उसे कान दिखाता है कि उसके छह कान हैं और कहता है कि ड्रैगन्स उसके एक्स्ट्रास का यूज़ कर रहे हैं, समुद्र के अंदर उनका खुद का एक पैलेस है। वहीं ड्रिंकलैंड अपने ड्रैगन को बंद करके रखता है और उसकी पावर के थ्रू वो ड्रैगन पर्ल भी बनवा रहा है। और अब ली समझ जाता है कि सिटी में पानी का इतना प्रॉब्लम कैसे हुआ और सिटी का सारा का सारा पानी किधर गया। और अब वो कासा से मिलने जाता है, लेकिन वहाँ पर वो बंदा कासा पर अटैक कर देता है, पर कासा उसे पुश करती है और उस दौरान वो समुद्र में गिर जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। और अब ली, सू कासा और ली का भाई अपने फादर की ग्रेव पर जाते हैं, जहां ली डिसाइड करता है कि अब उसे हर हाल में अपने सिटी को बचाना है और वो भी बिना निंजा की पावर के। वो डिक्लाइन से फाइट करेगा, शहर को बचाएगा और वहाँ से दुखी होकर के चला जाता है।
और उसके पीछे ट्रिकलैन के आदमी सू को उठा करके ले जाते हैं। वहीं ली ड्रैगन पैलेस पहुंचकर रिबन्स को खींचने लगता है। तभी ट्रिकलैन आकर के उसे बताता है कि अगर वो ऐसा करेगा तो शू की जान जा सकती है। वो उसे धमकी देता है और अब ट्रिकलैन अपने असली ड्रैगन के रूप में आ जाता है और अब ली और उसके बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है। और फाइट में हम देखते हैं कि वो ड्रैगन ली पर भारी पड़ता है। ली उसके आगे कमज़ोर पड़ने लगता है। वहीं सू किसी तरह ट्रिकलैन के लोगों से खुद को बचा लेती है। वहीं ली अपनी पावर को जगाता है। वहीं ट्रिकलैन ड्रैगन पर्ल को खा चुका होता है और अब उसके रिबन ड्रैगन बाहर निकल करके दुनिया में सुनामी ला करके तबाही आतंक मचाने लगते हैं और अब वो ली को मारता है। पर ली अपनी नेचर की पावर को जगा करके उसे मार डालता है, पर उस दौरान खुद ली भी मारा जाता है। ये सब देख सू बहुत रोती है। वहीं ली को दिखाया जाता है जो कि मर चुका होता है। उससे Nezha उसे उसका रीइंकार्नेशन देखने को कहता है, लेकिन Nezha वापस से ली को ही अपनी पावर्स के लिए चुन लेता है और वो ली को वापस से जिंदा कर देता है और ली जिंदा हो जाता है। ये देख कर के सू खुश हो जाती है और अब ली को वो स्काई रेड रिबन भी मिल जाते हैं और अब ली उनके थ्रू उन ड्रैगन्स को रोकता है और सुनामी को कंट्रोल कर लोगों की जान बचा करके पूरे शहर को डूबने से बचा लेता है और जल्द ही सब कुछ नॉर्मल भी हो जाता है और अब शहर में भी पानी की प्रॉब्लम्स नहीं रहती और ली वापस से अपनी वही पुरानी नॉर्मल लाइफ जीने लगा था जो वो पहले जीता था और सू भी ली को पसंद करने लगी थी। और हम देखते हैं कि इस जगह मूवी ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।